वेरिएशंस। अभी तक हमने देखा कि पेरेंट्स की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स अपने ऑफस्प्रिंग या यंग वन में ट्रांसफ़र हो जाती हैं, बट रियलिटी में पेरेंट्स की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स उसके ऑफस्प्रिंग या यंग वन में ट्रांसफ़र नहीं होती। या फिर हम कह सकते हैं कोई भी ऑफस्प्रिंग अपने पेरेंट को कंप्लीटली रिजेंबल नहीं करता, अपने पेरेंट्स की तरह कंप्लीटली नहीं दिखता। और सिर्फ पेरेंट्स और ऑफस्प्रिंग्स ही नहीं, कोई भी दो नॉर्मल ह्यूमन एक दूसरे को कंप्लीटली रिजेंबल नहीं कर सकते, यानी कि कोई भी दो नॉर्मल ह्यूमंस एक दूसरे की तरह कैरेक्टर्स, बहुत सारी चीज़ें कंप्लीटली एक जैसी नहीं डेवलप कर सकते। और इन्हीं डिफरेंसेस को जो कि पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग या एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन में डेवलप होते हैं, इन्हीं डिफरेंसेस को हम वेरिएशंस कहते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर हम हाइट को ही कंसिडर करें तो हम ये चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि किसी की हाइट ज़्यादा है, किसी की हाइट कम है। फॉर एग्जांपल, अगर हम हेयर को कंसिडर करें, किसी के हेयर्स किसी टाइप के हैं, किसी के हेयर्स किसी टाइप के हैं। अगर हम नोज़ को कंसिडर करें, किसी की नोज़ कैसी है तो किसी की नोज़ कैसी है। तो मतलब ये बहुत सारे डिफरेंसेस एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन में क्रिएट हो जाते हैं और इन्हीं डिफरेंसेस को हम बायोलॉजी के टर्म में वेरिएशंस कहते हैं। अगर हम ह्यूमंस में ईयर को नोटिस करें तो ईयर का एक लोअर पार्ट होता है जिसे हम ईयर लोब कहते हैं। वैसे तो ज़्यादातर ह्यूमंस में ये ईयर लोब लटका हुआ होता है, या कह सकते हैं कि ईयर का लोअर पार्ट अटैच्ड नहीं होता, बट कुछ ह्यूमंस में ये कैरेक्टर नोटिस करे गए हैं या फिर ट्रेट्स नोटिस करे गए हैं कि उनका ये ईयर लोब अटैच्ड होता है। तो फ्री ईयर लोब और अटैच्ड ईयर लोब भी एक वेरिएशन की तरह ही होते हैं ह्यूमंस में। वैसे तो वेरिएशन सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही होता है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वेरिएशन बहुत ही कम होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक शुगर केन फील्ड को नोटिस करें, मतलब गन्ने के खेत को नोटिस करें, तो मैक्सिमम जो आपको शुगर केन या गन्ने दिखेंगे वो ऑलमोस्ट एक जैसे ही होंगे। लेकिन अगर आप ह्यूमंस को नोटिस करेंगे तो वो कुछ एक जैसे नहीं दिखाई देते। अब ऐसा नहीं है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वेरिएशन बिल्कुल ना हो, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी वेरिएशन होता है, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कंपैरिजन में वो बहुत कम होता है। और वेरिएशन की वजह से ही कोई भी दो ह्यूमंस एक जैसे नहीं दिखाई देते, एक्सेप्ट आइडेंटिकल ट्विंस। और वेरिएशन एक ऑर्गेनिक इवोल्यूशन यानी कि एक ऑर्गेनिज्म के इवोल्यूशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।